हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ भी और घर पे ही मस्ती कर रहे होंगे, है ना? तो बच्चों, आज हम हिंदी की क्लास में दो वर्णों वाले शब्द या दो अक्षरों वाले शब्द से जुड़ी हुई एक worksheet करेंगे। उससे पहले आप अपने कलर्स, पेंसिल और हिंदी नोटबुक निकाल लीजिए और रेडी हो जाइए। बच्चों, अब आप इस पेज को देखिए और सबसे पहले आप पहचानिए कि ये कौन से फल का चित्र है। पहचानिए पहचानिए। बहुत अच्छे, ये अंगूर के फल का चित्र है। सो बच्चों, अब देखिए यहाँ क्या करना है। दो वर्णों वाले शब्दों में रंग भरो। दो वर्णों यानी हम अक्षर अक्षर भी बोल सकते हैं, वाले शब्दों में रंग भरो। सबसे पहले हमें यहाँ पहचानना है कि दो वर्ण वाले, दो अक्षर वाले कौन से शब्द हैं और उसके बाद हमें यहाँ कलर करना है। क्लियर बच्चों? कलर करने के लिए आप क्रेयॉन्स का हेल्प लीजिएगा, स्केच पेन या अदर कलर नहीं यूज करिएगा। सो लेट्स स्टार्ट. अब देखिए, अब पहचानिए ये कौन सा वर्ण है या कौन सा अक्षर है। वे, वेरी गुड, ये है ट और ये ब। तो कि क्या ब, कौन सा शब्द बन गया? टब। तो यहाँ कितने वर्ण हैं? वेरी नाइस, वन टू, यहाँ पे दो वर्ण हैं तो हम इस पे कलर कर लेंगे। देखिए बच्चों, अब नेक्स्ट पहचानिए ये कौन सा वर्ण है? क म ल। काउंट करिए कितने वर्ड हुए? One two three, three words हुए। और कौन सा शब्द बना? क म ल, कमल। तो ये दो वर्ण है? नहीं, यहाँ ये तीन वर्ण है या तीन अक्षर हैं, तो हम इसको कलर नहीं करेंगे, इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। नेक्स्ट देखिए, द स, वन टू, यहाँ कितने वर्ण है? टू वर्ण है, दो वर्ण है, तो हम इसे कलर करेंगे। कौन सा शब्द बना? द स, दस। सो अब कलर करेंगे इसे। देखिए बच्चों, इस तरह से, ठीक। नेक्स्ट पहचानिए, फ ल, वन टू, कौन सा शब्द बना? फल। तो आप बताइए अब इसे कलर करना है कि नहीं? वेरी नाइस, इसे हम कलर करेंगे। क्लियर? फिर यहाँ पहचानिए, ह म, कौन सा शब्द बना? हम। तो बताइए इसे कलर करेंगे कि नहीं? वेरी गुड, इसे भी हम कलर करेंगे क्योंकि ये दो वर्ण है, वन टू, हम।
हम टिक कर दे रहे हैं, आप इसे पहचानिएगा कि इसे हमें कलर करना है। नेक्स्ट वन, ज, ग, जग। इसे कलर करेंगे कि नहीं? यस, हम इसे भी कलर करेंगे। फिर यहाँ पहचानिए कितने वर्ण हैं? ह, व, न। कौन सा शब्द बना? हवन। कितने वर्ड है काउंट करिए। वन, टू, थ्री। थ्री वर्ण है। तो आप बताइए इसे कलर करेंगे कि नहीं? नहीं, इसे हम कलर नहीं करेंगे क्योंकि हमें दो वर्णों वाले शब्दों में ही रंग भरना है। तो इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे। ये कौन सा है? ब, स। कितने वर्ड है? कितने वर्ण है? दो। और कौन सा शब्द बना? ब, स, बस। यस, हम इसे भी कलर करेंगे। देखिए बच्चों, इस तरह से। अब अगला शब्द देखिए, क, ल, स, कलश। कितने वर्ण है यहाँ काउंट करिए? वन, टू, थ्री। तो बताइए इसे हम कलर करेंगे कि नहीं? वेरी नाइस, इसे हम कलर नहीं करेंगे। नेक्स्ट देखिए, न, ल, नल। अब बताइए कलर करना है कि नहीं? वेरी गुड, हम इसे कलर करेंगे। अब देखिए, अ, म, न, अमन। कितने वर्ण है? वन, टू, थ्री। आप बताइए इसे कलर करना है कि नहीं? वेरी नाइस, इसे हम कलर नहीं करेंगे। नेक्स्ट वन, र, थ। कितने वर्ण है? वन, टू, एक, दो। तो बताइए इसे कलर करेंगे कि नहीं? यस, हम इसे कलर करेंगे। क, ल, म, कलम। इसे कलर नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ तीन वर्ण हैं। न, थ, वन, टू, न, थ, नथ। इसे कलर करेंगे क्योंकि यहाँ दो वर्ण है, न, थ, नथ। बच्चों देखिए, अब ये पूरा हो चुका है, ये worksheet पूरी हो चुकी है। तो इसी तरह से आपको पहले अंगूर बनाना है। आप अपने किसी बड़े की हेल्प लीजिएगा ताकि ये अच्छे से बन सके। और इस तरह से आप खुद यहाँ पे शब्द लिखेंगे और लिखने के बाद खुद उसे कलर करेंगे क्रेयॉन्स की हेल्प से। ठीक है बच्चों, आप ग्रीन कलर ही यूज करिएगा। अंगूर ब्लैक कलर का भी होता है, काले कलर का भी होता है, बट अगर आप काला कलर यूज करोगे तो यहाँ पे जो शब्द लिखे होंगे वो क्लियर नहीं दिखेंगे। तो आप ग्रीन कलर ही यूज करना और क्रेयॉन्स ही यूज करना ताकि ये क्लियर दिखाई दे। ओके बच्चों, आशा है आपको ये worksheet पसंद आई होगी और समझ आई होगी। Thank you.